हेलो एवरीवन तो आज मैं बात करने जा रही हूँ Radicular cyst के बारे में। इसे मोस्ट कॉमन odontogenic cyst भी कहते हैं और ये इन्फ्लामेटरी सिस्ट के अंदर आता है। ये कब डेवलप होता है? जब सेल रेस्ट ऑफ मेलासेज़ जो कि रेमिनेंट है एच ई आर एस का, वो उसके अंदर कोई भी इन्फ्लामेशन हो जाती है तो वो प्रोलिफरेट करने लग जाता है और लार्ज मास का फॉर्मेशन कर जाता है। वो हम लोग आगे देखेंगे, जिसे कि हम लोग कहते हैं Radicular cyst या फिर पेरियापाइकल सिस्ट या फिर रूट एंड सिट शिस्ट या फिर एपाइकल पेरिडोंटल सिस्ट। ओके, तो ये जनरली टू डिस्टिंक्टिव वेरिएंट्स में भी होते हैं, जैसे कि इसे ट्रू सिस्ट भी कहते हैं और बे सिस्ट या फिर पॉकेट सिस्ट भी कहते हैं। तो देखते हैं हम लोग ये ट्रू सिस्ट क्या है। ये ट्रू सिस्ट वो है जो कि एपिथेलियल लाइनिंग जो होती है कैविटी में सिस्ट की, वो इनक्लोज करती है tip of the apex of the root, तो उसे हम लोग कहते हैं true cyst. And bay cyst या फिर पॉकेट सिस्ट उसको कहते हैं जो कि रूट के अपेक्स को फुल्ली इनक्लोज कर रही है, ओपन ओपन होके फुल्ली इनक्लोज कर रही है। ये पे ये बस टिप पे है, मगर ये रूट के टिप को भी इनक्लोज कर रही है, तो इसे हम लोग बे सिस्ट कहेंगे या फिर पॉकेट सिस्ट कहेंगे। तो ये टू डिस्टिंक्टिव वेरिएंट्स हैं इसके Radicular cyst के। ये जनरली नॉन वाइटल टूथ में होता है। नॉन वाइटल टूथ यानी कि जिसकी पल्प नेक्रोज्ड है या फिर पल्प में कोई सेंसेशन नहीं है, तो हम लोग उसे कहते हैं नॉन वाइटल टूथ। ठीक है, तो अब हम लोग बात करेंगे आगे आ, इसकी पैथोजेनेसिस और histology, radiographic features and treatment के बारे में। तो चलिए आगे चलते हैं।